रामचंद्र जी कह गए सिया से ऐसा कलयुग आएगा, की जांच भी एक दिन क्रेडिट कार्ड हमको दिलवाएगा। कहो तो तुम्हारे चेहरे का बदल दे हम पोजीशन। यह है Bachchan Pandey का गंगा किनारे वाला पसंद।
Akshay Kumar के लिए क्यों खास है कॉमेडी जॉनर और किस तरह की कॉमेडी हमें देखने को मिलेगी फिल्म Bachchan Pandey में। हाय गाइस, मेरा नाम है निदा और आप देख रहे हैं BOLLYGRAD Studioz को। और आज हम बात करेंगे Akshay Kumar की फिल्म Bachchan Pandey के बारे में। क्या है इस फिल्म का अपडेट और क्या है इस फिल्म के पीछे की पूरी कहानी, सब आपको यहाँ पर पता चलेगा। ये फिल्म 2021 में आने को बेकरार है। मिर्जापुर का एक डायलॉग है जिसमें पंकज त्रिपाठी अपने बाप से कहते हैं मुन्ना भैया को देखते हुए कि कुछ लोग लीडर्स पैदा होते हैं और कुछ लोगों को बनाया जाता है। वैसे ही कुछ लोग टैलेंटेड पैदा होते हैं और कुछ लोग अपनी मेहनत से इतने सारे टैलेंट्स अपने अंदर पैदा कर लेते हैं, उनको हराना नामुमकिन हो जाता है। वैसे ही Akshay Kumar ना सिर्फ टैलेंटेड हैं बल्कि बहुत ही हार्ड वर्किंग भी हैं। और ऐसे ही Akshay Kumar ने अभी तक बॉलीवुड में अपना जलवा बरकरार रखा है। 2021 में उनकी पांच बड़ी फिल्में रिलीज होने वाली हैं जिनका बजट 520 करोड़ के ऊपर बताया जा रहा है। यानी कि आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस वक्त Akshay Kumar की क्या इंपॉर्टेंस है बॉलीवुड में। Akshay Kumar को सबसे बड़ी सफलता कॉमेडी जॉनर से मिली। उन्होंने बहुत सारी कॉमेडी फिल्म करके लोगों के दिलों में जगह बना ली, जिसमें सबसे ऊपर टॉप करती है हेरा फेरी। इस फिल्म को जितनी इंपॉर्टेंस मिली है, ऐसी कोई इंपॉर्टेंस किसी फिल्म को नहीं मिली है। यानी कि 2020 में भी इस फिल्म के काफी मीम्स वायरल हुआ करते हैं। तो किस तरह की कॉमेडी मिलने वाली है हमें Bachchan Pandey में? क्या ये फिल्म हेरा फेरी को बीट कर सकती है? तो आपको बता दूं कि Bachchan Pandey सबसे पहले तमिल की हिट फिल्म Veeram का रीमेक बताई जा रही थी, लेकिन फिर खबर आई कि ये फिल्म Veeram का नहीं जिगर ठंडा का रीमेक होने वाली है। जैसे नाम अलग है वैसे इस फिल्म की स्टोरी लाइन भी अलग होने वाली है। लेकिन जैसे एग्जाम्स में बच्चे कॉपी करने से पहले थोड़ा बहुत इधर उधर चेंजेस कर लेते हैं ना, ताकि टीचर्स ना वो भाप ना पाए कि उन्होंने चीटिंग करी है। वैसे इस फिल्म के निर्देशन साजिद नाडियावाला और Akshay Kumar ने इस फिल्म में थोड़े से चेंजेस किए हैं ताकि जिगर ठंडा और Bachchan Pandey एकदम सिमिलर ना लगे। और इसमें क्या ट्विस्ट हुआ है, क्या अलग होने वाला है, तो आपको बता दूं कि इस फिल्म में आपको दो बड़े चेंजेस देखने को मिलेंगे। जिगर ठंडा में जो मेन दो कैरेक्टर्स थे वही इस फिल्म में रिवर्स कर दिए गए हैं, यानी कि जो मेन लीड का जो कैरेक्टर था वो Kriti Sanon के पास चला गया है और Kriti Sanon का जो मेन लीड है वो अब निभाएंगे Akshay Kumar इस फिल्म में। यानी कि सिर्फ जेंडर रिवर्स हुआ है, यानी कि इस फिल्म में आपको जेंडर रिवर्स मिलेंगे, यानी कि कैरेक्टर स्विच मिलेंगे। अब देखना है कि ये फिल्म कितने जलवे बिखेरेगी। आपको बता दूं कि Bachchan Pandey में आपको कॉमेडी एक्शन देखने को मिलेगा, यानी कि ये एक फिल्म गैंगस्टर की होने वाली है जो फिल्मों में ट्राई करना चाहता है और वो रोल प्ले करेंगे हमारे खिलाड़ी Akshay Kumar और इस फिल्म में उनका साथ देंगे अरशद वारसी, Kriti Sanon. मतलब ये कास्ट तो इम्पोर्टेंट है ही। आपको बता दूं कि इस फिल्म में स्टोरी लाइन भी काफी स्ट्रांग होने वाली है, क्योंकि आजकल जिसकी कहानी अच्छी नहीं हुई उसका कुछ भी अच्छा नहीं होने वाला। और ये बात ओटीटी एरा आने से बॉलीवुड में सब कुछ बदल गया है। आपको क्या लगता है कि ओटीटी प्लेटफॉर्म आने से क्या हमारी बॉलीवुड की फिल्में सुधरी हैं? आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। बाकी आपको ले चलते हैं नाइंटीज़ में कि क्या हुआ था कि ट्विंकल खन्ना ने Akshay Kumar को थप्पड़ मार दिया था और क्या था पूरा मामला। किस्सा है 2003 का। उस वक्त प्रियंका चोपड़ा ने डेब्यू किया था और वो फिल्म कर रही थी Akshay Kumar के साथ वक्त। तो उस फिल्म में करते करते अक्षय और प्रियंका चोपड़ा काफी क्लोज आ गए थे और वो क्लोजनेस ट्विंकल खन्ना ने भाप ली थी। तो उन्होंने ना इधर देखा ना उधर देखा, वो डायरेक्ट सेट पर जा पहुंची और डायरेक्ट ही उन्होंने सबके सामने ही सवाल पूछने शुरू कर दिए Akshay Kumar से। कहते हैं ना चोर की दाढ़ी में तिनका, वैसे ही Akshay Kumar ने समझाने की कोशिश करी लेकिन वो समझा ना पाए ट्विंकल खन्ना को। और ट्विंकल खन्ना को इतना गुस्सा आया कि उन्होंने ना इधर देखा ना उधर और सारी कास्ट क्रू मेंबर्स के सामने Akshay Kumar को थप्पड़ मार दिया। और उन्होंने वादा किया ट्विंकल खन्ना से कि वो कभी भी प्रियंका चोपड़ा के साथ काम नहीं करेंगे। और ये बात एकदम सच बैठी और अभी तक उस वक्त से अब तक Akshay Kumar ने प्रियंका चोपड़ा से कोई भी तरह का कनेक्शन नहीं रखा और ना ही कोई फिल्म उनके साथ करी। बाकी ये थे Akshay Kumar और उनकी फिल्म Bachchan Pandey के कुछ फैक्ट्स। ऐसे फिल्मों की जानकारी के लिए फॉलो और सब्सक्राइब कीजिए BOLLYGRAD Studioz को, जहां पर आपको मिलती है सारी इंफॉर्मेशन।